आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal Remedies Nature's Treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करेंगे Juniper_chinensis cupressaceae फैमिली का प्लांट है। कई प्रकार से हमारे डिसऑर्डर्स के निदान के लिए हम इसको उपयोग में लाते हैं। वैसे तो हम ऑर्नामेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से घर की सुंदरता के लिए इसको गमले में लगाते हैं, लेकिन घरों में सुंदरता बढ़ाने के साथ-साथ अगर हम इसको औषधीय गुणों के लिए भी उपयोग में ला पाएँ तो ये ऐसा ही होगा सोने पे सुहागा जैसा। और अच्छे स्वास्थ्य के लिए घरों में आप इसको लगाते तो हैं ही, और इसकी प्रॉपर आप केयरिंग भी करते हैं, तो आप इसको मेडिसिनल दृष्टि से भी, औषधीय पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। मित्रों, आज हम बात करेंगे किडनी disorders की। किडनी disorders बहुत ही क्रिटिकल स्टेज में किसी व्यक्ति को पहुंचाने वाले होते हैं, और किडनी disorders को अगर इनिशियल अवस्था में चेक कर लिया जाए तो मैं समझता हूं कि लॉन्ग लास्टिंग जो हानिकारक किडनी फेलियर के चांसेस हैं काफ़ी हद तक कम हो सकते हैं। मित्रों, किडनी disorders की इनिशियली अगर हम बात करें तो शरीर के अंदर यूरिक एसिड का बनना और वेरिकोज वीन का भी कहीं ना कहीं बढ़ जाना, पैरों के अंदर स्वेलिंग हो जाना, ये रिफ्लेक्ट करता है आपके किडनी disorders को, ब्लड के प्यूरिफिकेशन का ना होना। ये सब चीज़ें आप किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, इनके रेमेडिएशन के लिए इसको उपयोग में किस प्रकार से ला सकते हैं ये आज हम जानेंगे। मित्रों, इसके जो ट्विग आप देख रहे हैं, ट्विग का आप डिकॉक्शन बना लीजिए, काढ़ा बना लीजिए और 5 ग्राम इसकी ट्विग्स लेकर 300 मिलीलीटर पानी में धीमी आंच पर इसको पकाइए और ठंडा होने के बाद हमको वो पीना है। आप इसको थोड़ी-थोड़ी मात्रा में दिन में 2 से 3 बार, दिन का मतलब यहाँ पे 12 घंटे नहीं है, दिन का मतलब 24 घंटे की बात कर रहे हैं, तो उसमें आप पी सकते हैं। 24 घंटे बाद फिर फ्रेश बना लीजिए। डायूरेटिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं, मूत्रल का कार्य करता है और मूत्रल का कार्य करते हुए ब्लड प्रेशर को भी कम करने का कार्य करता है, शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का कार्य करता है, जीएफआर रेट को बढ़ा देता है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को बढ़ा देता है। इसके साथ साथ मित्रों, pyelitis की एक समस्या होती है जिसमें हमारी kidneys के पेल्विस के अंदर सूजन हो जाती है, inflammation हो जाती है और उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। साथियों, पेशाब के अंदर कई बार ब्लड आता है और कम मात्रा में पेशाब आने की जो समस्या होती है उसको भी ठीक करता है और पेशाब के अंदर अगर ब्लड आ रहा हो उसको हील करने का कार्य करता है। कई बार शरीर के अंदर किसी ऑर्गन के या किसी वेंस के अंदर, टिश्यूज़ के अंदर inflammation हो जाता है और inflammation बढ़ जाता है तो यूरिन के अंदर भी ब्लड आ जाता है, इंटरनल ब्लीडिंग हो जाती है, उसको ठीक करने का कार्य करता है, घाव को भरने का कार्य करता है और पेशाब के अंदर आने वाले ब्लड को ठीक कर देता है। आप इसको देख के डर भी जाते हैं। ऐसी भी अगर अवस्था है उसको ठीक करता है, माइंड को रिलैक्स करता है, एंजाइटी को दूर करता है। इसके साथ साथ मित्रों, प्रोस्टेट के कारण, बढ़े हुए प्रोस्टेट के कारण पेशाब करने में समस्या होती है और उसको ठीक करने का कार्य करता है। यूरिनरी ब्लैडर की सूजन, यूरेथ्रा की सूजन, उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। ओवरऑल मैं कहूँ urinogenital_disorders की रामबाण औषधि है। उनसे जुड़ी हुई समस्याएँ ठीक करने का कार्य करता है। इसके काढ़े के सेवन से मित्रों न केवल urinogenital_disorders की समस्याएँ ठीक होती हैं, बल्कि कफ के अंदर ब्लड का आना, hemoptysis कहते हैं, उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। माइंड को रिलैक्स करने वाला होता है। मित्रों, इसका तेल आप जब निकाल लेते हैं तो इसका तेल सूजन को कम करने वाला होता है, घाव को भरने वाला होता है। इस प्रकार से आप इसके तेल की मसाज कर सकते हैं। इसके तेल की मसाज joint pain में आराम देने वाला होती है और इसका पत्थरों का पेस्ट आप फोरहेड पे लगाते हैं तो सर में होने वाले दर्द को भी ठीक करता है। lungs के अंदर, डीप lungs के अंदर अगर कफ जमा हुआ रहता है तो आप इसके ये कोमल पत्र डालकर आप इसके भाप ले लीजिए और भाप लेने के बाद आप देखेंगे आप क्या कर सकते हैं। पानी को अच्छे से बॉयल कर लीजिए और उसके अंदर इसकी ये ट्विग्स आप डाल दीजिए और उसकी आपको भाप लेनी है। जब आप इसकी भाप लेंगे, गहरी गहरी सांस लेंगे तो इसके वेपर्स जब lungs के अंदर जाएंगे तो lungs के अंदर जो डीप lungs के अंदर एल्वियोलाई, ब्रोंकाई, वहाँ तक भी अगर कफ जमा हुआ है उसको बाहर निकालने का कार्य करता है। lungs की समस्याओं के लिए, किडनी डिसऑर्डर्स के लिए और न्यूरोमस्कुलर कॉम्प्लिकेशंस के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। इसकी छाल का काढ़ा आप पीते हैं तो तनाव को कम करने वाला होता है, हार्मोन्स को रेगुलेट करने का कार्य करता है। ऑटो इम्यून disorders में भी इसके छाल का डिकॉक्शन दिया जाता है। fever को ठीक करके सूजन को कम करने वाला, inflammation को कम करने वाला काफ़ी अच्छा प्लांट है। देखने में बहुत सुंदर लगता है ऑर्नामेंटेशन पॉइंट ऑफ व्यू से और मेडिसिनल पॉइंट ऑफ व्यू से, दोनों प्रकार से। मित्रों, नेचर लवर के लिए तो मैं कहूँ बहुत अच्छा ये प्लांट है। इसमें छोटी-छोटी चिड़ियाएँ अपना घर बना लेती हैं। इसके नीचे आप पक्षियों को संरक्षित करने के लिए पानी भी रख सकते हैं। वो अपनी घोंसला बना लेते हैं। उनकी चहचहाट आपके घर की सुंदरता में चार चांद भी लगा सकती हैं। कितने सुंदर इसके पत्र आपके आकर्षित करते हुए आपके तनाव को कम करने में भी अपना कार्य करते हैं। बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के लिए भी काफ़ी अच्छा प्लांट है। थोड़ी भी आपके पास अगर बड़ा गमला है तो उसमें भी लगा सकते हैं और अगर आपके पास थोड़ी भी किचन गार्डन में आपकी अगर स्पेस है तो आप इसको ज़रूर लगाइए। अपने उत्तम स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। आपके अच्छे स्वास्थ्य की मंगल कामनाओं के साथ कल फिर मिलेंगे नए प्लांट की चर्चा के लिए। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।